नमस्कार दोस्तों, मैं मंचुन Sabkuchhlearn पे आपका स्वागत करता हूं। आज मैं सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक real number पे बताऊंगा। उसका पूरा इंट्रोडक्शन वीडियो है ये, पूरा real number में क्या क्या यूज होता है, उसका पूरा डिफिनीशन और कितने टाइप के होते हैं, सब मैं आपको बताऊंगा। अगर ये वीडियो आपने पूरा देख लिया है तो real number जो 10th class के जो chapter 1 है real number, उसके सारे क्वेश्चंस का हल हो जाएंगे आपके पास, ठीक, आसानी से। तो इसलिए ये वीडियोज़ को पूरा देखें, ठीक है। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसके बाद बहुत सारे जो चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर पूरे चैप्टर मैथ्स के सारे चैप्टर मैं इस पर डालूंगा, उसका इंट्रोडक्शन वीडियो, फिर उसके प्रॉब्लम्स, उसके बाद सॉल्यूशन के साथ, प्रॉब्लम एंड सॉल्यूशंस के साथ डालूंगा। अगर आपको real number से रिलेटेड कोई भी इश्यूज हैं तो आप इस वीडियोस के कमेंट में डाल सकते हैं, या फिर किसी क्वेश्चंस का आंसर चाहते हैं या क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहते हैं तो वो क्वेश्चन भी पुटअप कर सकते हैं आप, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं real number पे, ठीक है। अब real number किसे कहते हैं, ठीक है। Real number is a value that represent on a line, ठीक है। एक लाइन पर जो नंबर रिप्रेजेंट कर दिया जाता है उसको real number कहते हैं, ठीक है। इसका are denoted है, real number are से जाना जाता है, आर मतलब real number, ठीक है। अब एक लाइन पे किस तरह का नंबर हो सकते हैं, मैंने नीचे एक फिगर दे रखा है, इमेज इसमें दे रखा है मैंने, जो real number कौन कौन से हो सकते हैं। ये real number के पूरे फिगर है, ठीक है। इसमें 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इन्फिनिटी तक जाएगा। सेम उसी प्रकार नेगेटिव वाला भी नंबर होता है, real number होता है। -1 2 3 4 5 6 जितने भी माइनस में जाएगा वो भी है इसका real number. 0 भी एक real number है, तो सारे इसका real number है, ठीक है। real number के बहुत सारे टाइप्स होते हैं real number के, जो मैंने नीचे ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। real number के एक जो कौन कौन से real number हो सकते हैं, नेचुरल नंबर होते हैं वो real number होते हैं, होल नंबर भी real number होते हैं, रैशनल नंबर भी real number होते हैं, इरैशनल नंबर भी real number होते हैं, इंटीजर भी एक real number होता है और डेसिमल नंबर भी real number होता है, ठीक है। फ्रैक्शन भी कह सकते हैं, फ्रैक्शन भी real number के अंदर आता है। तो real number में सारे नंबर होते हैं वो real number होता है। नेचुरल नंबर आगे चलते हैं, ये मैंने इमेज में समझा रखा आपको I think समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, अब एक एक टॉपिक पर बात करेंगे, ठीक है। अब real number का टाइप कितने नंबर के होते हैं, नेचुरल नंबर। सबसे पहला क्या है, नेचुरल नंबर। जो नंबर 1 से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जाता हो उसको नेचुरल नंबर करते हैं, क्या? जो नंबर एक से स्टार्ट होके इन्फिनिटी तक जाता हो उस काउंटिंग को या उस नंबर्स को हम नेचुरल नंबर कहते हैं, ठीक है। होल नंबर, उसका सेकेंड पार्ट क्या है? Whole number. Whole number क्या है कि जो जीरो से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जाता हो उसको क्या कहते हैं? Whole number. Natural number में 1 2 3 4 5, 1 से स्टार्ट होता है, ठीक है। होल नंबर में जीरो से स्टार्ट होता है, 0 1 2 3 4 5 6 7 इन्फिनिटी तक जाता है, ठीक है। उसके बाद है इंटीजर, ठीक है। इंटीजर क्या होता है? इंटीजर पॉजिटिव भी होता है, निगेटिव, वो मैं पहले बाद में बताऊंगा। इंटीजर होता है -7, -6, -5, 0 1 2 3 4, जो भी जीरो के बाद, जीरो से लेके बाद जो पॉजिटिव नंबर है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इन्फिनिटी तक, वो भी इंटीजर है। जीरो के left hand side -1 -2 -3 -4 -5 -6 infinity तक जाएगा, वो भी एक इंटीजर है, ठीक है। इंटीजर भी एक real number है, ठीक है। अब इंटीजर का दो टाइप के होते हैं, positive integer and negative integer. Positive integer में क्या होता है, जो जीरो के बाद जो आता है उसको पॉजिटिव इंटीजर कहते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 इन्फिनिटी तक जाएगा, उसको पॉजिटिव इंटीजर कहते हैं। निगेटिव इंटीजर क्या होता है, जो जीरो को लेफ्ट तरफ जाता है, माइनस में जो वैल्यू जाता है उसको निगेटिव इंटीजर कहते हैं। जैसे -1 -2 -3 -4 -5 इन्फिनिटी तक, ठीक है। जो लेफ्ट साइड, जीरो के लेफ्ट साइड में जाता है उसको निगेटिव इंटीजर कहते हैं, ठीक है। अब उसका अगला टॉपिक क्या है, रैशनल नंबर, ठीक है। रैशनल नंबर क्या होता है? A number is called rational if it can be expressed in the form of p by q, ठीक है। A number is called rational if it can be expressed in p by q form में, मतलब फ्रैक्शन नंबर रैशनल, एक फ्रैक्शन नंबर को भी रैशनल नंबर के अंदर आता है। Where p and q are integer, ठीक है। Q is greater than 0, ठीक है, जीरो नहीं होना चाहिए। Q जो नॉमिनेटर है, एक d p by q में q nominator है, p denominator है, तो नॉमिनेटर ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, ठीक है। 1/2, 4/3, 5/7, ठीक है, 1, ये भी रैशनल नंबर के दायरे में आता है, ठीक है। उसके बाद आता है इरैशनल नंबर क्या होता है? Irrational number, a number is called rational if it is can not be expressed, नहीं सॉरी, इरैशनल नंबर, इसमें इरैशनल का स्पेलिंग मिस्टेक है, इरैशनल नंबर, ठीक है। A number is called irrational if it can't be expressed in the form of p by q, ठीक है। वैसा नंबर इरैशनल नंबर होता है जो p by q के फॉर्म में नहीं होता है और उसका q जी डिनोमिनेटर है उसका जो ग्रेटर देन जीरो हो, ठीक है। ऐसे नंबर को हम इरैशनल कहते हैं।
जो p by Q के फॉर्म में ना हो। तो p by Q के फॉर्म में कौन सा नंबर नहीं होता है? √3 p by Q के फॉर्म में नहीं है, √2 p by Q के फॉर्म में नहीं है, √5 p by Q के फॉर्म में नहीं है। तो ये इरेशनल नंबर है, जो रूट के अंदर में आता है उसको इरेशनल बोलते हैं, जो p by Q के फॉर्म में नहीं होते हैं। ठीक है, real number, real all rational and irrational number make the collection of real number is denoted by the R, जो मैंने पहले बता दिया था आपको। real number में कौन कौन से नंबर आते हैं? नेचुरल नंबर आते हैं, होल नंबर आते हैं, इंटीजर आते हैं, positive integer, negative integer, rational number, irrational number. ठीक है, आपको I think पूरा समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। ठीक है, अब इसमें टर्म होते हैं। अब रैशनल नंबर के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, उसको सॉल्यूशंस के लिए टर्म होते हैं। यूक्लिड डिवीजन लीमा, ठीक है, यूक्लिड डिवीजन लीमा, ये एल्गोरिथम्स होते हैं, यूक्लिड साइंटिस्ट का नाम है, डिवीजन लीमा है। ठीक है, ये एल्गोरिथम बनाया है for A and B any two positive integer, A और बी दो पॉजिटिव इंटीजर है, तो we can always find unique integer q and r such that my a is equal to b q plus r, 0, r जो होगा less than equal to 0 and greater than equal to b होगा। ठीक है, if r is equal to 0 then b is divisor of a। ठीक है, ठीक है, अब HCP देख लेते हैं, हाईएस्ट कॉलम कॉमन फैक्टर, इसको कहते हैं HCP को highest common factor. HCF of two positive integer can we find using the Euclid division lemma algorithms. We all know that for any two integer a and b, we can write following expression: a is equal to bq plus r, r is less than 0 and greater than b. If r is equal to 0 then HCP क्या होगा? AB is equal to b, AB का HCP क्या होगा? B। ठीक है, if r is not equal to 0 then HCP AB क्या होगा? HCP BR। Again expressing the integer BR is Euclid division lemma, get b is equal to PR plus R1। ठीक है, और इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा? BR का highest common factor HCF BR is equal to HCF R R1। Similarly successive exclusive division can be written until we get the remainder 0.
Remainder 0, the division at the point is called SCP of the A and B. A और B अगर कोई वैल्यू दिया हुआ है, ये तब तक इस एक्सक्लूड डिवीजन एल्गोरिथम के हिसाब से चलेंगे तो जब तक तब तक चलेगा जब तक उसका रिमाइंडर है जीरो ना आ जाए। ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये आपके जो एग्जाम्स अगर प्रोस्पेक्टिस में देखते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 3 to 5 marks का एग्जाम में क्वेश्चन इसका आता ही आता है। एक क्वेश्चन एक पूछा जाता है जो 3 to 5 marks का होता है। हालांकि इस चैप्टर से अप्रॉक्स 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि एक लॉन्ग क्वेश्चन होता है जो 5 मार्क्स का होता है बोर्ड में। ठीक है, इसलिए ये चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है फर्स्ट चैप्टर का। ठीक है, SCP का। ठीक है, इसके लिए मैं एक होमवर्क भी दूंगा आपको, अगर वो होमवर्क सॉल्यूशन हो जाता है तो वो कमेंट में आप डाल सकते हैं, अदरवाइज उसका जो होमवर्क मैंने दिया है उसका सॉल्यूशन भी मैं आगे आने वाले वीडियो इस चैप्टर से रिलेटेड जो एक्सरसाइज करेंगे उस वाले में मैं सॉल्यूशन भी दूंगा। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे है SCP A B equal to 1। अगर SCP A B का 1 होता है then A and B are co prime. ठीक है, अगर किसी दो ए और बी नंबर है उसका अगर SCP 1 आ जाता है, जीरो रिमाइंडर नहीं बचता है, अगर एक रिमाइंडर बचता है तो वो नंबर क्या है, को प्राइम है। ठीक है, आगे चलते हैं। Fundamental theorem of arithmetic. Fundamental theorem of arithmetic क्या कहता है? Composite number is equal to product of prime. Composite number is equal to product of prime. ठीक है, फंडामेंटल ऑफ अर्थमेटिक थ्योरम में यह है, composite number is equal to product of prime. अगर कोई भी कंपोजिट नंबर आता है तो उसको प्राइम में प्रोडक्ट ऑफ प्राइम कर सकते हैं हम। ठीक है, आगे चलते हैं। SCP and LCM, SCF and LCM by prime factorization method. ठीक है, सॉरी कहीं पे हमने SCP बोल रखा है, HCP, तो आप उसे SCF highest common factor समझिएगा, बाय मिस्टेक हो जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। HCF is equal to क्या होता है इसमें, HCF and LCM by prime factorization method में क्या होता है, HCF is equal to product of the smallest power, product of the smallest power of each common factor is in the numbers. HCF क्या होता है, HCF होता है product of the smallest power of each common factor in the numbers. और LCM क्या होता है, product of the greatest power of the each prime factor involved in the number. ठीक है, आगे चलते हैं। इंपॉर्टेंट इसमें बहुत सारा फॉर्मूला है वो मैंने दे रखा है। HCF A B, HCF AB into LCM AB equal to A into B होता है, ठीक है। ये अगर S दो नंबर का जो इक्वल नंबर है और उसमें बोल दे कि इसका मुझे HCF multiply by LCM कर दो, ये क्वेश्चन दिया जाए तो एक सेकंड का अब जो वैल्यू है दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, जो वैल्यू आएगा मल्टीप्लाइकेशन के बाद वो इसका आंसर्स होंगे, ठीक है। इसका एक और इंपॉर्टेंट फार्मूला कॉन्सेप्ट है रैशनल नंबर में, ठीक है। रैशनल नंबर में terminating decimal expression can be written in the form of p by 2 the power n and 5 to the power m, ठीक है। P by 2 to the power n into 5 to the power m, ठीक है। ये रैशनल नंबर का फॉर्म होता है, p by Q के फॉर्म में है और p by Q में ये है, पावर अगर हो तो, ठीक है, डेसिमल में, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये सारे जो हमने बताया है अभी तक वो फॉर्मूले हैं, ये आपको याद रखनी है पूरे बोर्ड एग्जाम तक, जो real number में आपको काम आएगा। अगर समझ गए तो आपको याद रखने की जरूरत है, आप ऑटोमेटिक आप चैप्टर कंप्लीट कर देंगे। बाकी मैं आगे जो इसका वीडियो चैप्टर वाइज जो एक्सरसाइज होगा उसमें आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। हालांकि इसमें भी आसानी से आपको समझ में आ जाना चाहिए, मैंने पूरा डिटेल बताया है। अब आपके लिए लास्ट में आते हैं होमवर्क। आपके लिए मैं होमवर्क बना रखा हूँ, वो होमवर्क देखिए। होमवर्क क्या है, एक्सक्लूड डिवीजन एल्गोरिथम से फाइंड करना है HCF 135 and 225। दूसरा क्वेश्चन क्या है, 196 एंड 38,220 का। तीसरा क्वेश्चन है 867 एंड 225 का, ठीक है। इसमें रिमाइंडर हर समय जीरो बचनी चाहिए। इस तरह से HCF निकालेंगे, जो रिमाइंडर जीरो बचे, जो रिमाइंडर जीरो बचता है उसके अगले वाला कॉमन जो फैक्टर वो CF कहलाता है। वो इस वाले एल्गोरिथम से आप निकालें जो मैंने ऑलरेडी इस वाले में बता रखा है, ये वाली है, ठीक है। और उसका ये वाली मेथड्स, इस मेथड से पूरी निकलेगा, ठीक है। तीनों क्वेश्चंस का आप इसका आंसर्स लिख के इस कमेंट बॉक्स में पूरे प्रोसेस भी डाल सकते हैं, और या फिर आंसर्स भी इस क्वेश्चंस का आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, ठीक है। अगर ये पूरा वीडियो आपने देखा है तो आपको पूरी रियल नंबर्स के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें, ठीक है। इसको शेयर करें सोशल मीडिया साइट्स पे और अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर करें, जो 10th के स्टूडेंट है उनको भी बताएं, क्योंकि उनको भी समझ में आ जाए कि real number क्या है, कैसे होता है, उसके क्या फार्मूलेज हैं। तो उसके क्योंकि ये वीडियोज आपको एक्सरसाइज कंप्लीट करने में हेल्प करेगा, ठीक है। इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ठीक है। Thank you.